Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने Ammonia चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है एंड उसके रिलेटेड टू वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। आज के लेक्चर के अंदर मैं उसका जो नेक्स्ट टॉपिक है उसको डिस्कस करने वाला हूँ। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, आज के लेक्चर के अंदर हमने स्टडी करना है कि किस तरीके से AQUEOUS AMMONIA को बनाया जाता है। देखिए, बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। AQUEOUS AMMONIA को बनाने का सिर्फ एक ही तरीका है। अब एक काम करिए, आप जो Ammonia प्रोड्यूस किया था उसको एक्चुअली में आप डिसॉल्व कर दीजिए पानी के अंदर। तो जैसे आप उसको पानी के अंदर डिसॉल्व करेंगे आपका जो AQUEOUS AMMONIA है वो आसानी से तैयार हो जाएगा। बट एक बात आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि इस Ammonia की जो सॉल्युबिलिटी है पानी के अंदर वो बहुत ही ज़्यादा होती है और इसी वजह से हमें एक स्पेशल टेक्निक की हेल्प से ही Ammonia को पानी के अंदर डिसॉल्व करना पड़ता है। तो चलिए मैं आपको उस तरीके की तरफ लेके चलता हूँ। यह है वो आपका तरीका। अब इस तरीके के अंदर अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये फनल टेक्निक है। याद होगा जब हमने HCl को डिसॉल्व किया था पानी के अंदर और प्रोड्यूस किया था that is HCl acid, तो यही बैक सॉरी क्या था ये आपका, ये जो फनल टेक्निक था हमने इसका इस्तेमाल किया था क्योंकि जो HCl गैस है उसकी सोल्यूबिलिटी पानी के अंदर बहुत ज़्यादा होती है और सोल्यूबिलिटी ज़्यादा होने की वजह से एक बैक सक्शन क्रिएट होता है जिसकी वजह से पानी जो है वापस मेरे कंटेनर में जा सकता है। उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम फनल के माउथ का इस्तेमाल करते हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा इसके बारे में भी पहले बता देता हूँ। तो होता क्या है इसके बारे में आपको वैसे ऑलरेडी पता ही है। हमने पढ़ा था कि जो Ammonia गैस है वो कैसे प्रोड्यूस होता है। हम एक राउंड बॉटम फ्लास्क को लेते हैं और उसके अंदर डालते हैं अमोनियम क्लोराइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को। अब जैसे हम इसके अंदर डालेंगे तो जो हमारे पास NH3 जो गैस है वो प्रोड्यूस होगा। अब प्लीज़ ध्यान से समझना, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो Ammonia गैस की सोल्यूबिलिटी है वो इतनी ज़्यादा है कि जिस रेट से हमारा Ammonia गैस प्रोड्यूस होता है उससे ज़्यादा रेट से मेरा Ammonia जो है वो पानी में मिक्सअप हो जाता है, मतलब डिसॉल्व हो जाता है। मतलब डिसॉल्व होने की ताकत और तेजी ज़्यादा है as compare to Ammonia gas के प्रोड्यूस होने की। अब इस वजह से होता क्या है, प्लीज अंडरस्टैंड। जैसे आपका Ammonia गैस यहाँ पे पहुँचता है, अब ये मैं पूरा प्रोसीजर बता रहा हूँ आपको, ये प्रोसीजर चल रहा है अभी हमारा। जैसे Ammonia गैस यहाँ पहुँचता है तो एकदम से ये Ammonia जो है वो मेरे इस पानी के अंदर डिसॉल्व हो जाता है। अब जैसे पानी के अंदर डिसॉल्व हो गया तो यहाँ पर एक ऐसा रीजन क्रिएट होगा जहाँ पर जो हमारा Ammonia गैस की क्वांटिटी है वो बहुत कम है।
ऐसे रीजन को हम लो प्रेशर रीजन कहते हैं, लो प्रेशर रीजन, ठीक है। यहाँ पे प्रेशर बहुत कम होता है रीजन, ठीक है। सो लो प्रेशर रीजन यहाँ पे क्रिएट हो गया। क्यों? क्योंकि देखिए ऊपर से Ammonia अभी तक यहाँ आया नहीं, और जो Ammonia यहाँ पे था वो सारा का सारा पानी ने क्या कर लिया, एकदम से एब्जॉर्ब कर लिया। तो यहाँ पे एक लो प्रेशर जोन या रीजन जो है वो आपका तैयार होता है, और इसी वजह से आपका जो पानी है वो एक्चुअली मूव करने लग जाता है इन दी अपवर्ड डायरेक्शन। अब ऐसा क्यों होता है? रीजन है बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर। जो बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर इस पानी पे एक्ट कर रहा है, उस प्रेशर की वजह से जो पानी है वो एक्चुअली में इस फनल के अंदर एंटर कर जाता है। इसको कहते हैं the motion of fluid from high pressure to low pressure. अब होता क्या है, प्लीज अंडरस्टैंड दिस थिंग। जैसे ही आपका ये जो, ये जो पानी का लेवल है, ये वाला पानी का लेवल है, ठीक है, ये जैसे इसके अंदर एंटर करेगा, ये जो माउथ का जो टिप है, ये, ये इन पॉइंट्स की मैं बात कर रहा हूँ, इस, इन दोनों का जो कांटेक्ट है ये मेरे पानी से छूट जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो अपर लेयर है वो तो चलेगी इसके अंदर, हमने फनल को तो नीचे किया नहीं ना, फनल तो उसी पोजीशन पे है। तो ये पानी का जो लेवल है ये कहाँ चला जाएगा, इस फनल के अंदर चला जाएगा। तो इस फनल का कांटेक्ट मेरे पानी के लेवल के साथ वो टूट जाता है। तो अब आप ये समझिए कि यहाँ पे मिल क्या रहा है, मैं थोड़ा आपको थोड़ा साफ से मैं डायग्राम में बताता हूँ। तो एक्चुअली में क्या हो रहा है, थोड़ा इसको ध्यान से देखना। तो हो ये रहा है कि अब जो पानी है ना, वो पानी यहाँ पर आपका एक्यूमुलेट हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे आपका एक्यूमुलेट हो चुका है। और ये जो नीचे वाला लेवल था पानी का, ये देखो, ये जो पानी का लेवल था, ये देखिए, अब ये देखिए इसका जो कॉन्टैक्ट है वो मेरा फनल से टूट चुका है। अब ध्यान से देखते रहो, आपको, आपको समझ में आ जाएगा। ये जो पूरी लेयर है ना मेरे पानी की, ये पूरे पानी का जो लेयर है ये चला कहाँ गया, ये चला गया इसके अंदर, और इसका कॉन्टैक्ट यहाँ से टूट गया, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट टूटने का मतलब ये हुआ कि फर्दर कोई पानी जो है वो अब आपका ऊपर तो चढ़ेगा नहीं, जो आ चुका है अंदर वो आ चुका है, ठीक है। उसके बाद उतनी देर में क्या होता है कि जो Ammonia gas पीछे से बन रही थी ना, वो फर्दर यहाँ पर कलेक्ट होनी शुरू हो जाती है, और कलेक्ट होने की वजह से वो इस पर प्रेशर एग्जर्ट करती है, मतलब इसको पुश करती है, धक्का देती है। तो ये जो पानी है ये दोबारा कहाँ चले जाता है, मेरे इसी बीकर में कलेक्ट हो जाता है। तरीका समझ में आया क्या हुआ? तो पहले Ammonia आया, जिस रेशियो में या जितनी तेजी से Ammonia प्रोड्यूस हो रहा है उससे ज़्यादा तेजी में जो Ammonia है वो मेरे पानी में क्या हुआ, डिसॉल्व हुआ, और यहाँ पर एक लो प्रेशर रीजन जो है क्रिएट हो गया। एटमॉस्फेरिक प्रेशर की मदद से ये जो पानी है ये आपका इसी के अंदर चले जाता है।
ऐसा करने से ये जो लेयर, जो ये आप देख रहे हो ना, ये फनल की जो टिप है, इसका कांटेक्ट मेरे पानी के लेयर से टूट जाता है। अब और पानी तो ऊपर जाएगा नहीं, ऊपर से Ammonia लगातार धीरे धीरे इकट्ठा हो रहा होता है, जिससे वो ऊपर वाले जो पानी की लेयर है, जैसे ये पानी की जो लेयर है, इस पे धक्का लगानी शुरू कर देती है, जिसकी वजह से ये दोबारा कहाँ आ जाता है, मेरे बीकर में आ जाता है। बस ये प्रोसेस लगातार चलता रहता है, पानी ऊपर आता है नीचे गिरता है, पानी ऊपर आता है नीचे गिरता है, और इसी तरीके से हम अपने Ammonia को एक्चुअली में पानी में डिसॉल्व कर पाते हैं। तो अब मान के ये चलो बेटा कि सपोज हमें ये फनल यहाँ पे ना होता और फनल की जगह पे अगर सिंपल ट्यूब होती तो क्या होता। अब ये समझने के लिए एक काम करता हूं, पहले मैं इसको अच्छे से यहाँ पे हटा देता हूँ। ये भाई फनल मेरे पास यहाँ पे है ही नहीं है, ठीक है। एक मिनट दीजिए, मैं साथ के साथ इसको हटा देता हूँ। इससे क्या होगा ना कि आपको समझने थोड़ा आसान हो जाएगा कि एग्जैक्टली यहाँ पे हो क्या रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए बेटा यहाँ पे हट गया और इसकी जगह पे मैंने क्या यूज़ कर लिया, इसकी जगह पे मैंने एक सिंपल ट्यूब का ही इस्तेमाल किया है, ठीक है, फनल की जगह पे। तो अब क्या होगा, तो अब ये होगा कि ये जितना, ये जो रेड रंग में आप देख रहे हो, ये क्या था, ये वो पानी था जो नीचे से सक्शन की वजह से ऊपर की तरफ गया था। अब ये जो पानी है, जब कोन था तो सरफेस एरिया ज्यादा था तो कुछ हाइट तक ही ट्रेवल कर पाया था। अब यही पानी क्या करेगा, इस, इस पर्टिकुलर ट्यूब के अंदर उसको फिट होना पड़ेगा। अब ट्यूब के अंदर फिट होगा तो कहाँ तक जाएगा, थोड़ा ऊपर तक जा सकता है, और ये भी हो सकता है कि वो मेरे उसी बीकर में दोबारा गिर जाए जहां पे ऑलरेडी सोल्यूशन है। तो नीचे सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए फनल का मुंह नीचे की तरफ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए हम फनल के माउथ का इस्तेमाल करते हैं और उसको इन्वर्ट करके उस पानी के साथ टच करके रख देते हैं। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि फनल टेक्निक क्यों इतनी इंपॉर्टेंट होती है। अगर चाहे मुझे HCl को डिसॉल्व करना हो पानी के अंदर, चाहे मुझे Ammonia को डिसॉल्व करना हो पानी के अंदर, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने ये जाना कि कैसे हम AQUEOUS AMMONIA को क्रिएट कर सकते हैं या बना सकते हैं। एंड आई होप आपको ये जो फनल टेक्निक है इसके बारे में और इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में समझ में आ गया होगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.